और डेपार्टमेंट की इजथत कौन से आसमान पे है वे इजधत ही उसकी इज腦 हो हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि जनता पुलीज डिपार्टमेंट तुम वहां पर क्या कर रहे थे तुम्हारी जिब में पैसे कितने थे अरे तुम्हारी पास हिते पैसे कहां से आए अप शनाप सवाल पूछकर उस बचारे की बोलती बंद कर देते हैं और उसे कहते हैं जौपाशनदा लेकर आओ और कुछ सिग्रेट भी लाना वजबूरूर जाता बलकि उससे अपना हिस्सा लिया जाता है और ऐसा करने से हमारे पुलीस देपार्टमेंट के इश्जत बहुत बढ़ जाती है सुभा और जाने की जल्दी में कोई स्कूटर वाला गलती से सिग्नल से थोड़ा आगे निकल जाए तो खयामत आ जाती है स्कूटर पुलीस थानों में तसकरों दलालों क्रिमनल्स की आवब हकत की जाती है उन्हें कुरसी पेश की जाती है तो उससे बहुत इस बढ़ती है इसके सिम्मेतार हम है कल तक लोगों की चेवे काटने वाला आज लोगों के गले काट रहा है तो इसके कि तसकरी करने वाला आज हत्यारों की तसकरी कर रहा है तो इसके जिम्हेदार हम है एक चकला चलाने वाला देखते देखते सरकार चलाने वाला बन जाता है तो इसके जिम्हेदार हम है हर मेहने कि पहली तारीक को हम लोग तनखा लेने पहुंचाते हैं लेकिन वो पैसे चार से मिरिस्टर या मिले से वो पैसे जन्ता के हैं उस चन्ता के जिसके साथ हम लोग तमीज से बात भी नहीं करते हैं कि जंदा ने देश की हफाजत के लिए बॉडर पर जवानों को रखा है और समाज की हिवाजत के लिए हमें हो अपना काम करते हैं लेकिन हम कारगेल में जब हमारे जवान शहीद हुए थे तो पूरा देश रोया था लेकिन जब एक पुलीस वाला मरता है तो लोग उल्टा खुश होते हैं कहते हैं कि अच्छा हुआ एक घुसकुर कम हुआ कि हमें ये situation बदलनी है अपनी image बदलनी है ताकि लोग भी अमारे बारे में कुछ अच्छा कहें और ये सब पुलीस स्टेशन के मंदर बना डालने से या दिवारों पर अच्छी अच्छी लाइलिक डालने से नहीं होगा हमें कुछ करना होगा मुझरिम होगो इस वर्दी की ताकत बतानी होगी क्या है वो छोटा मोटा पोकेट बार हो या असरदार और अमीर शक्कर सिंधारिया हो तभी जाकर यह जंता हम से जुड़ेगी और हमारी इस्दत करेगी